नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। आगामी एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 12 फरवरी 2024। कल 13 फरवरी से कमज़ोर पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो रहा है। उसके प्रभाव से आज यानी 12 फरवरी के दौरान राज्य के लगभग संपूर्ण जिलों पर हल्की परत वाले बादलों की आवाजाही रहेगी, लेकिन बारिश की संभावना खास तेज नहीं है। लेकिन कल यानी तेरह फरवरी और चौदह फरवरी के दौरान मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के सटे हुए भागों पर मात्र कहीं कहीं बहुत सारे घेरे की। दूसरा पश्चिमी विक्षोभ 18 और 19 फरवरी से एक्टिव होने की संभावना है, वो भी, भी लगभग कमजोरी है। यहाँ पर जोधपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर जोधपुर संभाग के लगभग मौसम शुष्क बना रहेगा। बादलों की आवाजाही के बीच में हवाएं सत्रह फरवरी तक उत्तरी रहेगी, लेकिन सत्रह फरवरी के बाद में दक्षिण पश्चिम हवाएं चलेगी। बीकानेर की बात करें, बीकानेर संभाग के जिलों पर भी लगभग हल्के बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा। दिन में ज़्यादातर क्षेत्रों में उत्तरी हवाएं रहेगी सत्रह फरवरी तक, लेकिन सत्रह और अठारह फरवरी से फिर से दक्षिण पश्चिम हवाएं रहेगी, वहाँ की रफ्तार तेज भी हो सकती है। जयपुर संभाग के जिलों की बात करें, जयपुर संभाग के पश्चिमी जिलों पर लगभग मौसम है जो कि हल्के बादलों की आवाजाही के बीच में शुष्क रहेगा, लेकिन कुछ एक भागों पर यानी कल तेरह फरवरी के दौरान मात्र कहीं की बहुत सारे गिरेगी, बहुत सारे आकाश से जमीन तक आते ही सूखने की संभावना है। मात्र कहीं कहीं रिमझिम जैसी गतिविधियाँ बन सकती हैं तेरह फरवरी के दोपहर के बाद में, लेकिन कोई खास तेज बारिश की संभावना नहीं है। लेकिन खासकर जो भरतपुर के इलाके है, भरतपुर जिला है, भरतपुर सिटी के आसपास के भाग है, कुछ गंगापुर सिटी के आसपास के भागों पर यानी तेरह फरवरी के दौरान हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होगी। भरतपुर के आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ जो केकड़ी के आसपास के भाग हैं और जो गंगापुर सिटी के आसपास के भागों पर मात्र कहीं कहीं बहुत सारे गिरने की संभावना है। कोटा संभाग की बात करें, कोटा संभाग के बाकी जिलों पर लगभग बादलों की आवाज़ के बीच में शुष्क रहेगा मौसम, लेकिन जो झालावाड़ के आसपास के भाग हैं, झालावाड़ और मध्य प्रदेश के सटे हुए भाग हैं, झालावाड़ सिटी के आसपास के भागों पर तेरह और चौदह फरवरी के दौरान कहीं कहीं हल्की बारिश होने की संभावना बन रही है। बाकी सभी जिलों पर लगभग बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा। कल तेरह फरवरी के दोपहर के बाद में घने बादलों का जमाव रहेगा कोटा संभाग के भागों पर भी। और उदयपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर भी लगभग मौसम बादलों की आवाजाही के बीच में शुष्क रहेगा। हवाएं ज़्यादातर क्षेत्रों में आज पूरी रहेगी कोटा उदयपुर संभाग के जिलों पर, लेकिन अठारह और उन्नीस फरवरी से कुछ जगहों पर हवा में परिवर्तन देखने को मिल सकता है। और अजमेर संभाग की बात करें, यहाँ पर भी लगभग मौसम आज यानी बारह फरवरी के दौरान पतली परत वाले बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है। वह ज़्यादातर क्षेत्रों में पूरी रहेगी, कभी उत्तरी से लगी कभी पूरी रहने की संभावना है। लेकिन पंद्रह फरवरी के बाद में फिर से राज्य में एक बार सर्दी से राहत मिलेगी। पंद्रह फरवरी के बाद में अधिकतम और न्यूनतम तापमान में एक से लगाकर दो डिग्री तक बढ़ोतरी होगी। अगला मजबूत पश्चिमी विक्षोभ यानी फरवरी के आखिरी सप्ताह में आने की प्रबल संभावना बनी हुई है। तो आप इस channel पर पहली बार आए, channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में।